फटे पुराने कपड़ों को repair करने की ना एक बहुत प्यारी सी ट्रिक मैं आपके लिए लेके आई हूँ, तो शेयर करने वाली हूँ। आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी। सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए जहाँ से भी फट गया है ना, उसमें से जितने भी छोटे-छोटे धागे निकल रहे हैं ना, उन्हें ना पहले आपको कट करके बिल्कुल स्मूथ कर लेना है। तो जितने भी छोटे-छोटे धागे थे ना, उनको मैंने कट कर लिया है। अब आपको क्या करना है, अब आपको लेना है एक न्यूज़पेपर या कोई भी पेपर लेना है, इसे हम बाद में निकाल देंगे और इसे ना इस तरीके से रखना है। और पहले ना दुपट्टे को हमें न्यूज़पेपर के साथ अटैच कर लेना है। तो अभी मैं दुपट्टे पे सिलाई आ, मतलब दुपट्टे को आपस में नहीं सिल रही हूँ, दुपट्टे को ना न्यूज़पेपर के साथ अटैच कर लिया है मैंने, देखिए। अब क्या करना है आपको, अब सिलना है आपको दुपट्टे को, और वो आपको सिलना है क्रॉस में, देखिए ऐसे, जैसे फटा हो ना उसके बिल्कुल ऑपोजिट तरफ से सिलना है, ये देखिए इस तरीके से। तो मेरी वाली जो सिलाई मशीन है ना, सिंपल सिलाई मशीन है, तो इसमें वो जो बैक स्टिच होता है ना लॉक वाला, वो नहीं है। अगर आपकी मशीन में वो वाला है ना, तो आपको सिंपल बैक स्टिच से इसे लॉक कर देना है। तो मेरी सिंपल हैंड वाली मशीन है, तो इसीलिए ना सिंपल मैं इस तरीके से इसे लॉक कर रही हूँ। तो ये ना बहुत अच्छे से स्टिच हो जाता है, ऐसा लगता है जैसे ना आपने रफू कराया हो। देखिए अब ना हम न्यूज़पेपर को निकाल देंगे, जितना फटता है न्यूज़पेपर उतना इसे निकाल दीजिए। ये देखिए तो कितने आराम से देखिए हमारा ये repair हो गया। तो कहीं भी कटा-फटा हो ना, आपको repair करना हो, आप इस तरीके से repair कर सकते हैं। और जो इसके पीछे का न्यूज़पेपर थोड़ा सा बच गया ना इसके अंदर, सिलाई के अंदर, वो जब हम वॉश करेंगे ना तो अपने आप ये सारा निकल जाएगा। तो छोटी सी ट्रिक है, अगर आपका भी दुपट्टा या कुछ कपड़े कहीं से फट गए हैं ना, तो आप ये वाली आइडिया ट्राई कर सकते हैं।